जय हिंद दोस्तों, आप सभी का स्वागत है आपके अपने YouTube channel SHIVA ONLINE CLASSES में। दोस्तों, आज की इस वीडियो में मैं लेकर आया हूं आपके लिए इंडियन आर्मी के रिटन एग्जाम में आने वाले 15 मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस। ये जो क्वेश्चन है दोस्तों, इनमें से एक एक क्वेश्चन आपको अच्छे और सिलेक्टेड लेवल का मैं लेकर आया हूं। एक एक क्वेश्चन आपके एग्जाम के लिए बहुत महत्वपूर्ण है। तो चलिए दोस्तों, स्टार्ट करते हैं आज की वीडियो। लेकिन वीडियो शुरू करने से पहले आपसे एक रिक्वेस्ट होगी कि अगर आपने अभी तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो चैनल को सब्सक्राइब कर लें और इस वीडियो को लाइक और शेयर जरूर करें। तो चलिए दोस्तों, क्वेश्चन नंबर वन की तरफ चलते हैं। क्वेश्चन नंबर वन है, मौलिक अधिकारों का उल्लेख संविधान के किस भाग में किया गया है? मौलिक अधिकारों का उल्लेख संविधान के किस भाग में किया गया है? बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है दोस्तों। तो क्वेश्चन नंबर वन का सही आंसर होगा ऑप्शन डी, भाग तीन। ठीक है, क्वेश्चन नंबर दो है, नासिक शहर किस नदी के तट पर स्थित है? नासिक शहर जो है दोस्तों ये महाराष्ट्र में है, आपके नॉलेज के लिए आपको बता दूं। तो ये जो शहर है वो किस नदी के तट पर स्थित है? तो क्वेश्चन नंबर टू का सही आंसर होगा ऑप्शन डी, गोदावरी। ठीक है, नासिक शहर जो है दोस्तों वो गोदावरी नदी के तट पर स्थित है। क्वेश्चन नंबर तीन है, भारत का सबसे बड़ा जलप्रपात जोग जलप्रपात किस राज्य में स्थित है? तो भारत का सबसे बड़ा जलप्रपात कौन सा है? जोग जलप्रपात। और ये किस राज्य में स्थित है? ये है दोस्तों आपके कर्नाटक राज्य में स्थित। तो क्वेश्चन नंबर थ्री का भी सही answer option D, Karnataka. Question number four बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है दोस्तों। अगर आप इंडियन आर्मी की तैयारी कर रहे हैं तो आपके लिए जो क्वेश्चन है बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है आपके लिए। इंडियन मिलिट्री अकादमी आईएमए कहाँ पर स्थित है? तो क्वेश्चन नंबर फोर का सही आंसर होगा आपका ऑप्शन ए, देहरादून में। यहाँ पर दोस्तों कई बच्चे जो हैं वो खड़कवासला भी टिक करेंगे, लेकिन खड़कवासला में आईएमए नहीं एनडीए है, जिसके लिए दोस्तों नेशनल डिफेंस एकेडमी कहा जाता है। ठीक है, तो आईएमए कहाँ पर है? देहरादून में। तो क्वेश्चन नंबर फाइव की तरफ चलते हैं। क्वेश्चन नंबर फाइव है, ग्रैंड ट्रंक रोड का निर्माण किसके द्वारा करवाया गया? ठीक है, जो ग्रैंड ट्रंक रोड है दोस्तों इसका जो निर्माण है वो किसके द्वारा करवाया गया? बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है दोस्तों। तो क्वेश्चन नंबर फाइव का सही आंसर है option B, Sher Shah Suri. Question number six है, डेंगू बुखार किस कारण से होता है? डेंगू बुखार किस कारण से होता है? ऑप्शंस आपके स्क्रीन पे आ चुके हैं। तो क्वेश्चन नंबर सिक्स का सही आंसर है दोस्तों आपका ऑप्शन ए, विषाणु। ठीक है, क्वेश्चन नंबर सेवन है, मलयालम किस राज्य की प्रमुख भाषा है? बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है दोस्तों, काफी बार आपके एग्जाम में ये जो क्वेश्चन है वो रिपीट हो चुका है। तो मलयालम किस राज्य की प्रमुख भाषा है? क्वेश्चन नंबर सेवन का सही आंसर है दोस्तों आपका ऑप्शन डी केरल। मलयालम जो है वो केरल की प्रमुख भाषा है। नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ चलने से पहले आप सभी को बता दें कि दोस्तों आपको हमारे चैनल पर रोजाना 10 बजे जनरल नॉलेज की एक वीडियो मिलती है, जिसमें हम आपके लिए इंडियन आर्मी के जो रिटन एग्जाम है उसमें जो क्वेश्चंस आते हैं उसी टाइप के क्वेश्चंस लेकर आते रहते हैं। तो क्वेश्चन नंबर एट है दोस्तों, रोवर्स कप का संबंध किस खेल से सम, किस खेल से है? सॉरी, रोवर्स कप जो है इसका जो संबंध है वो किस खेल से है? क्वेश्चन नंबर एट का सही आंसर है आपका ऑप्शन बी फुटबॉल। ठीक है, क्वेश्चन नंबर नाइन है, भारत में सबसे ऊंचा बांध कौन सा है? यहाँ पर दोस्तों आप ध्यान दीजिएगा कि जो बात हो रही है वो सबसे ऊंचे बांध की हो रही है। तो भारत का सबसे ऊंचा बांध जो है दोस्तों वो है आपका टिहरी बांध। अभी दोस्तों यहाँ पर अगर क्वेश्चन होता है कि भारत का सबसे लंबा बांध कौन सा है, तो लंबा बांध है दोस्तों आपका हीराकुंड बांध। ठीक है, तो क्वेश्चन नंबर नाइन का जो सही आंसर है वो है ऑप्शन सी टिहरी बांध भारत का सबसे ऊंचा बांध है, और हीराकुंड बांध जो है दोस्तों वो भारत का सबसे लंबा बांध है। क्वेश्चन नंबर टेन है, किस रेखा पर दिन और रात बराबर होते हैं? किस रेखा पर दिन और रात बराबर होते हैं? क्वेश्चन नंबर दस का सही आंसर होगा ऑप्शन ए विषुवत रेखा। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ चलने से पहले आप सभी को बता दें कि अगर आप इस वीडियो की पीडीएफ फाइल को बिल्कुल फ्री में डाउनलोड करना चाहते हैं तो हमारे Telegram channel SHIVA ONLINE CLASSES से इस वीडियो की पीडीएफ फाइल को डाउनलोड कर सकते हैं। क्वेश्चन नंबर इलेवन है, टाइफाइड शरीर के किस अंग को प्रभावित करता है? टाइफाइड शरीर के किस अंग को प्रभावित करता है? क्वेश्चन नंबर ग्यारह का जो सही आंसर है दोस्तों वो है आपका ऑप्शन सी आंत के लिए। ठीक है, क्वेश्चन नंबर बारह है, किसे भविष्य का ईंधन कहते हैं? किसे भविष्य का ईंधन कहते हैं? तो क्वेश्चन नंबर बारह का सही आंसर है ऑप्शन ए हाइड्रोजन। ठीक है, हाइड्रोजन के लिए दोस्तों भविष्य का जो है वो ईंधन कहा जाता है। क्वेश्चन नंबर थर्टीन है, केंद्रीय औषधि अनुसंधान संस्थान कहाँ पर स्थित है? केंद्रीय औषधि अनुसंधान संस्थान कहाँ पर स्थित है? तो क्वेश्चन नंबर थर्टीन का सही आंसर है आपका ऑप्शन सी लखनऊ। ठीक है दोस्तों, अगर आपको अनुसंधान संस्थान के बारे में पढ़ना है तो आप हमारी एक सेपरेट वीडियो हमने इस पे बनाकर अपलोड कर चुके हैं, जिसमें हमने पूरी इंडिया में जितने भी अनुसंधान संस्थान हैं सभी की लोकेशन के साथ में कवर किया है। तो बहुत इंपॉर्टेंट वीडियो, अगर आप चाहें तो उसको देख सकते हैं।
क्वेश्चन नंबर फोर्टीन है, नल सरोवर पक्षी अभ्यारण्य कहाँ पर स्थित है? नल सरोवर पक्षी अभ्यारण्य कहाँ पर स्थित है? तो क्वेश्चन नंबर फोर्टीन का सही आंसर होगा दोस्तों आपका ऑप्शन सी गुजरात। यहाँ पर दोस्तों अभ्यारण्य की बात हो रही है तो आपको एक बार फिर से मैं बता देना चाहता हूँ कि अभ्यारण्य के ऊपर भी हमने सेपरेट वीडियो बनाकर अपलोड कर चुके हैं, जिसमें हमने पूरी इंडिया के सभी अभ्यारण्य को उनकी लोकेशन के साथ में कवर किया है। तो आप अगर वीडियो को देखना चाहते हैं तो हमारे चैनल पर विजिट करके उस वीडियो को भी देख सकते हैं, बहुत इंपॉर्टेंट वीडियो है। तो अब बात करते हैं आज के लास्ट क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर फिफ्टीन, विजय स्तंभ कहाँ पर स्थित है? ऑप्शंस आपके सामने आ चुके हैं दोस्तों। तो क्वेश्चन नंबर फिफ्टीन का सही आंसर है ऑप्शन सी चित्तौड़गढ़। ठीक है, जो विजय स्तंभ है दोस्तों वो चित्तौड़गढ़ में स्थित है। तो ये थे दोस्तों हमारे फिफ्टीन क्वेश्चंस। वीडियो कैसी लगी कमेंट करके जरूर बताइएगा। अगर आपको ये वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक करना और हमारे YouTube channel SHIVA ONLINE CLASSES को सब्सक्राइब जरूर करना। दोस्तों वीडियो के लास्ट में आप सभी को मैं बता देना चाहता हूं कि हमारे चैनल पर जितनी भी वीडियोस अपलोड होती हैं डेली, आप प्रत्येक वीडियो का जो है वो पीडीएफ फाइल को बिल्कुल फ्री में, जी हाँ दोस्तों बिल्कुल फ्री में आप इस वीडियो की या फिर जितनी भी वीडियो अपलोड हो चुकी हैं उनकी सभी के जो हैं वो पीडीएफ फाइल हमारे टेलीग्राम चैनल पर पड़े हुए हैं। आप चाहें तो वहां से जाकर उनको बिल्कुल फ्री में डाउनलोड कर सकते हैं। ठीक है, हमारे टेलीग्राम चैनल का नाम है दोस्तों SHIVA ONLINE CLASSES। आप इसको सर्च करेंगे तो आपको जो वीडियो है उसकी पीडीएफ फाइल वहां पर मिल जाएगी। ठीक है, तो दोस्तों उम्मीद करते हैं वीडियो आपको पसंद आई होगी। अगर वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक करना, और अगर आपका कोई दोस्त है, फ्रेंड है जो कि आर्मी की या फिर किसी भी डिफेंस के एग्जाम की तैयारी कर रहा है तो आप उसके साथ में हमारे चैनल को शेयर कर सकते हैं। तो चलिए दोस्तों, थैंक यू फॉर वॉचिंग। कल फिर मिलेंगे एक नई वीडियो के साथ में। तब तक के लिए नमस्कार, जय हिंद, जय भारत।